Hello and welcome to Divine Education. हमने अपने पिछले लेक्चर में metals and nonmetals का पार्ट वन कर लिया था, ठीक। हमने अपने पिछले लेक्चर में मेटल्स और नॉन मेटल्स का पार्ट वन कर लिया था। आज हम देखेंगे क्या? आज हम देखेंगे पार्ट टू, जिसमें कि हम देखेंगे मेटलॉइड्स देखेंगे और मेटलर्जी देखेंगे, ओके, और कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए अब हम मेटलॉइड्स को देखते हैं। मेटलॉइड्स क्या होता है, देखिए एक बार हम ये पहले पॉइंट को पढ़ लेते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है, the element which exhibit both metallic and non metallic characteristics is called metalloid. देखिए जो मेटल भी हो और नॉन मेटल भी हो, ठीक, थोड़ा मेटल भी हो और थोड़ा नॉन मेटल कैरेक्टरिस्टिक्स को भी शो करे, उसको हम क्या बोलते हैं, मेटलॉइड्स बोलते हैं। देखिए ये जो होता है मेटलॉइड्स, ये पीरियोडिक टेबल में मेटल और नॉन मेटल के बीच में रहता है, मेटल्स और नॉन मेटल्स के बीच में रहता है। तो ये आप इसको टिक करेंगे, ये एक क्वेश्चन पॉइंट है कि पीरियोडिक टेबल में मेटलॉइड्स का जगह कहाँ होता है। चार ऑप्शंस रहेंगे, एक ऑप्शन उसमें ये रहेगा कि मेटल्स और नॉन मेटल्स के बीच में रहता है ये, ठीक। देखिए सात टाइप के ये अपने मेटलॉइड्स है, boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, polonium और टेलीरियम, ठीक। ये इसके केमिकल फॉर्मूला है, आप लोग इसको देख लीजिए, ये फोटो देख लीजिए। अब आपके दिमाग में एक यहाँ पे सवाल आ रहा होगा कि हमने एक टर्म बचपन से सुना है सेमीकंडक्टर, जिसमें भी, जिसमें, जिसका भी मतलब ये होता है कि वो आधा मेटल होता है आधा नॉन मेटल होता है, ठीक। तो आपका सवाल बिल्कुल जायज है, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, ठीक। जो मेटलॉइड्स होता है वो इक्विवेलेंट टू सेमीकंडक्टर, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है बट, uh, मान सकते हैं हम सेम है। देखिए सेमीकंडक्टर का एक प्रॉपर्टी जो मैं यहाँ पे आपके सामने डिस्कस कर देता हूँ, आपका क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, कि जब टेम्परेचर बढ़ाते हैं, ठीक, जब टेम्परेचर बढ़ाते हैं, जब टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो रेजिस्टिविटी जो है इसका, यानी कि रोकने का क्षमता, ये कम हो जाता है। ये इसका एक रिलेशन है, आप लोग इसको थोड़ा याद रखिए, मैं इलेबरेट करता हूं इसको, अभी आप लोग एक बार इसको लिख लीजिए। देखिए इसका मतलब क्या है कि मान लीजिए ये एक कोई सिलिकॉन है, जैसे कि ये देख लीजिए, ये जर्मेनियम है, ठीक, जर्मेनियम है, ये एक सेमीकंडक्टर है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये एक सेमीकंडक्टर है। अब जर्मेनियम को रख के, मान लीजिए ये जर्मेनियम है, जर्मेनियम को रख के अगर मैंने इसका टेम्परेचर को बढ़ाया, यानी कि इसका अगर मैं टेम्परेचर को बढ़ाऊं तो इसका रेजिस्टिविटी घट जाएगा। रेजिस्टिविटी घटने का मतलब क्या है, कंडक्टिविटी हाई हो जाएगा। इसका मतलब कि जो भी सेमीकंडक्टर है, ठीक, वो जितना हाई टेम्परेचर में जाएगा उतना मेटेलिक कैरेक्टर शो करने लगेगा, यानी कि कंडक्टिविटी उसकी बढ़ जाएगी। तो ये आप लोग ध्यान में रखिए इस रिलेशन को, सवाल बन सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं अब हम लोग।
देखिए एक टर्म आता है एलोट्रोप्स, हम लोगों ने बहुत सुन रखा है एलोट्रोप्स, ग्रेफाइट, डायमंड, ये सब कार्बन के एलोट्रोप्स होते हैं, हम लोगों ने सुन रखा है। जानिए इसका मतलब क्या होता है। देखिए एक बार हम डेफिनेशन को पढ़ते हैं, फिर इजी लैंग्वेज में भी इसको समझेंगे। The term allotrope refers to one or more physical forms of chemical element that occurs in the same physical state. देखिए इसका मैं सीधा सीधी मतलब बताऊं तो एक ही केमिकल एलिमेंट है लेकिन उसका फिजिकल स्टेट अलग अलग है, ठीक। जैसे कि एक गंगाधर था, ठीक, वही शक्तिमान था, और एक तीसरा रूप कौन सा था उसका को आ, सत्य नाम का ऐसे कुछ था जितना तक मुझे याद है बचपन का। तो जो गंगाधर था, जो शक्तिमान था और जो सत्य था, ठीक, ये सब क्या था, एक ही फॉर्म था शक्तिमान का जो कि डिफरेंट फिजिकल स्टेट्स में रहते थे। यही होता है allotrope, same chemical element that occurs in बहुत सारे फिजिकल स्टेट्स में ये अकर करते हैं। देखिए एलोट्रॉप्स में so different difference in chemical and physical properties, ये केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज में ये जो है थोड़ा डिफरेंस शो करते हैं। जैसे कि ग्रेफाइट का कुछ और केमिकल फिजिकल प्रॉपर्टीज होगा, डायमंड का कुछ और होता है, कार्बन का थोड़ा थोड़ा कुछ डिफरेंस होता है, ठीक। थोड़ा आगे चल लेते हैं अब हम लोग। एग्जाम्पल देखिए इसका, एलोट्रॉप्स का एग्जाम्पल, फेमस एग्जाम्पल्स है। ठीक, देखिए कार्बन का एलोट्रॉप्स होता है डायमंड, ठीक, ग्रेफाइट और फ्लूरेंस, ये तीन क्या होता है कार्बन का एलोट्रॉप्स होता है। ये देखिए इसमें से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्टिंग भी होता है एक, जो कि ये होता है ग्रेफाइट, जो पेंसिल जिसके अंदर रहता है, क्या रहता है, जिसके अंदर पेंसिल रहता है। अब देखिए फॉस्फोरस का भी एलोट्रॉप्स आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, व्हाइट फॉस्फोरस, रेड फॉस्फोरस और ब्लैक फॉस्फोरस, ये तीन क्या है, फॉस्फोरस के एलोट्रॉप्स हैं। ये आप लोग पिक्चर भी देख सकते हैं, ये कार्बन का एटम, ये ये अपना पेंसिल, यही है ग्रेफाइट, ठीक। बचपन में आपने कभी इसको बोर्ड में सॉकेट में घुसाया, इलेक्ट्रिसिटी लगा, करंट लगा आपको? मुझे तो लगा है यार, बहुत लगा है मुझे, ठीक। ये डायमंड रहा, ये अपने पहुंच से अभी बाहर है। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं और मेटलर्जी को समझते हैं कि मेटलर्जी क्या होता है। अब मैं यहाँ पे पूरा मेटलर्जी नहीं बताने वाला हूँ आपको कि एक एक टर्म बताऊँ, उसका एक एक प्रोसेस बताऊँ, ठीक, एक एक एक्सट्रैक्शन का वो बताऊँ। मैं यहाँ पे सिंपल आपको क्या करूँगा कि <clears throat> मेटलर्जी का कुछ टर्म बताऊंगा जो कि जिससे कि एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, और एक टेबल प्रोवाइड करूंगा अभी इसी स्क्रीन पे आपको, जिसमें कि बहुत सारे का ओर लिखा रहता है, ओर लिखा रहता है, और ओर डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है कि ये जो डैश ओर है वो किसका ओर है, या फिर आयरन का ओर इनमें से कौन सा है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक। देखिए मेटलर्जी क्या होता है। Metallurgy defined as a process which is used in its purest form to extract material metals. देखिए मेटल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए जो प्रोसेस हम करते हैं ना, उसको मेनली मेटलर्जी कहते हैं। क्या कहते हैं? मेटलर्जी कहते हैं। अब देखिए मेटलर्जी से रिलेटेड कुछ टर्म्स मैं बताऊंगा जो कि एग्जाम में क्वेश्चन जिससे बन सकते हैं।
देखिए चलते हैं अब टर्म्स रिलेटेड टू मेटलर्जी, बहुत क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ से आपको, ठीक, एग्जाम में। देखिए मिनरल्स क्या होता है, minerals are naturally occurring substance of metals present in earth crust. ध्यान दीजिएगा, अर्थ क्रस्ट कॉल्ड मिनरल। जैसे एग्जांपल के लिए clay is a mineral of aluminium, ये क्या होता है, अर्थ के अंदर पाया जाता है, ठीक, अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है। अब देखिए ओर्स, कंफ्यूजन होता है इसमें, लेकिन मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। Ores are those minerals, ores जो है वो एक टाइप का मिनरल ही है that can be used for the extraction of metal easily and profitably. Ores एक ऐसा मिनरल है, ठीक, जिसके, जिससे हम बहुत इजीली और प्रॉफिटेबली, यानी कि बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पैसा ना खर्च करके हम उससे अपना प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ मटेरियल को, मेटल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल देखिए कि बॉक्साइट, यही bauxite is an ore of aluminium, ये एग्जाम्पल एक है, लेकिन ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है हमारे पास। मैं टेबल अभी आपको दिखाऊंगा और वो टेबल से ही क्वेश्चन बनेंगे बहुत सारे, ठीक। आगे चलिए देखते हैं हम लोग। ये देखिए, ये देखिए कैल्सिनेशन, एक और, ये बहुत ही यूजफुल प्रोसेस होता है, ठीक, एज अ डेली लाइफ बोलूँ तो, लेकिन हमारा एग्जाम में भी इसका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है क्योंकि इससे डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाते हैं। Calcination is defined as the process of converting ore into an oxide by heating it strongly in absence of air. देखिए किसी भी ओर को पहले हम ऑक्साइड में कन्वर्ट करते हैं, फिर उसको हम वहां से एक्सट्रैक्ट करते हैं in the presence of sorry in the absence of air. तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, कैल्सिनेशन प्रोसेस बोलते हैं। उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, कैल्सिनेशन। कैल्सिनेशन मतलब एब्सेंस ऑफ एयर, एब्सेंट, ठीक। और रोस्टिंग, कैरी मिनाटी वाला रोस्टिंग नहीं, ये रोस्टिंग प्रोसेस होता है ओर से एक्सट्रैक्ट करने के लिए purest form of metal. Ore is converted into its oxide, ore को उसके ऑक्साइड में पहले कन्वर्ट किया जाता है, ठीक, by heating it below its melting point, melting point के नीचे, in the presence of excess air. क्या होता है, रोस्टिंग में प्रेजेंस ऑफ एक्सेस एयर होता है, प्रेजेंस ऑफ एयर होता है, और यहाँ पे क्या होता है, एब्सेंस ऑफ एयर होता है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इनफैक्ट पूछा गया भी है कि कौन सा प्रोसेस में, ठीक, डैश देके कौन सा प्रोसेस में ओर से हम एक्सट्रैक्ट करते हैं मेटल को by converting it to metal oxide, पहले मेटल ओर ऑक्साइड में कन्वर्ट बना के, ठीक, in presence of air, in presence of air, confuse करेगा यहाँ पे इन प्रेजेंस ऑफ एयर और एब्सेंस ऑफ एयर। तो आप याद रखिएगा प्रेजेंस ऑफ एयर क्या है, रोस्टिंग। देखो इसका एक मैं ट्रिक बताता हूँ, खुद से बनाया हुआ है मेरा, ऐसा सोचना है तो मैं बता दे रहा हूँ आपको कि जो रोस्टिंग होता है, देखो रोस्टेड चिकन वगैरह देखा है आपने क्या, वो जो रेस्टोरेंट या फिर किसी छोटे दुकान में क्या रहता है, बाहर ही रहता है और बाहर ही उसको सेका जाता है, रोस्ट किया जाता है, ठीक। तो वहाँ, वहाँ पे क्या होता है, प्रेजेंस ऑफ एयर होता है। तो रोस्टिंग मतलब प्रेजेंस ऑफ एयर, आप कनेक्ट कर सकते हैं इसको, यही है इसका ट्रिक याद रखने का। चलिए देखिए अब हम रिएक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल देखते हैं। हम, हमें इसका डेप्थ एनालिसिस नहीं करना है, हमें थोड़ा सा याद रखना है इसको, क्योंकि इससे क्वेश्चन बन जाते हैं कि which of the following element is highly reactive. अब बताइए आप कैसे याद रखिएगा। तो ये मैं एक ट्रिक लेके आया हूँ, ठीक। इंटरनेट पे बहुत सारे ट्रिक अवेलेबल है जो, जो मुझे अच्छा लगा और मुझे ऐसा लगा कि ये याद हुआ जा सकता है, याद किया जा सकता है, तो मैं उसको लेके आया हूँ। देखिए potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, carbon, zinc, iron, tin, lead, hydrogen, copper, silver, gold. ये लीस्ट रिएक्टिव मतलब जो नीचे है वो लीस्ट रिएक्टिव है, जो ऊपर है वो हाई रिएक्टिव। इसको याद करने का तरीका देख लीजिए आप लोग। Please stop calling me a careless zebra, instead try learning how copper shapes gold. आप ये थोड़ा वियर्ड वियर्ड लग रहा होगा आप लोगों को, बट इसको अगर आप याद कर लेते हैं तो कभी इससे क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में तो आप इजीली टिक करके आओगे। बहुत इजी टॉपिक है ये, ठीक। अब हम आपको ओर्स का टेबल दिखाते हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कुछ, एक टेबल में दिखा रहा हूं important metals and their ores का। क्या? Important metals and their ores. इससे क्वेश्चन डायरेक्ट बन जाता है आप लोगों के एग्जाम में। देखिए ये केमिकल फार्मूला याद रखने का जरूरत नहीं है, इससे क्वेश्चन नहीं बनता है। इतना बड़ा फार्मूला कौन याद रखेगा यार। देखिए सोडियम का, अब इसमें बहुत सारा ओर है, लेकिन जो फेमस है वो कौन सा है, बोरेक्स। इसको आप लोग याद रखिए, याद सबको याद रख सकते हैं, लेकिन जो मेन पॉइंट अपने को कवर करना है वो इसको करना है, ठीक। एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम का बहुत सारा ओर है, लेकिन फेमस कौन सा है, बॉक्साइट, ठीक। पोटेशियम का, पोटेशियम का ये दो और आप याद रख सकते हैं। देखिए देखिए मैग्नीशियम का फेमस और कौन सा है, ये मैग्नेसाइट, ठीक, मैग्नेसाइट। डोलोमाइट भी है, ये दोनों आप इसको याद रख सकते हैं। अब हम लोग आगे देखते हैं। ये देखिए कैल्शियम का मेन क्या याद रखना है, जिप्सम, ठीक। स्ट्रोंटियम ये सब का पूछा आज तक गया नहीं है। कॉपर का याद रख लीजिए क्यूप्राइट, ठीक। ये केमिकल फार्मूला याद नहीं रखना है, इसको कट करिए, ठीक। और देखिए गोल्ड का ये कैलावर्टी, ठीक। जिंक का क्या याद रखना है, जिंक साइट और कैलेमाइन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कैलेमाइन, ठीक। एक मिनट, ये मैं इसको मिटा देता हूँ, ये कैलेमाइन बहुत इंपॉर्टेंट है ये। देखिए अब उसके बाद इसका आयरन का, आयरन का कौन सा, हिमेटाइट ओर, ये बहुत फेमस ओर है हिमेटाइट ओर, ठीक। फिर अपना यूरेनियम का, यूरेनियम, यूरेनियम का कौन सा, ये पिच ब्लेंड, ये भी बहुत फेमस और क्वेश्चन बन सकता है इससे। तो ये कुछ ओर्स का टेबल था जिससे कि क्वेश्चन बन सकता है। अब हम लोग कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखते हैं।
देखिए हम लोग कुछ क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं। ये पहला क्वेश्चन प्रीवियस ईयर SSC 2015 का क्वेश्चन है ये, ठीक। क्वेश्चन क्या है? There are only two metals that are non silver in colour and they are non silver in colour, जो कि सिल्वर कलर का नहीं है मेटल, वो कौन सा है? तो जैसे कि गोल्ड दिख रहा है हमें ऑप्शन में, तो गोल्ड तो ऐसे ही गोल्डन कलर का होता है, ठीक, हल्का येलोइश कलर का होता है ड्यू टू लो रिफ्लेक्टिविटी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Copper and gold. Second question क्या है? Which of the following metals has highest reactivity among the following metals. ये भी SSC mts 2017 का क्वेश्चन है और इसका इजी सा आंसर बनता है, जैसे कि मैंने अभी रिएक्टिविटी सीरीज में बताया था, सबसे हाईएस्ट रिएक्टिविटी किसका होता है? पोटासियम का होता है, ठीक। एक और क्वेश्चन, तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है? द ओर ऑफ एल्यूमिनियम। अभी मैंने बताया था द ओर ऑफ एल्यूमिनियम क्या होता है? क्या होता है? बॉक्साइट होता है। क्या होता है? बॉक्साइट होता है। SSC 2015, सब प्रीवियस ईयर का ये सब सारा क्वेश्चन है। चौथा क्वेश्चन देखिए, which of the following element is semiconductor. अब यहाँ पे सेमीकंडक्टर के जगह आपको एग्जाम में मेटलॉइड्स भी दे, दे सकते हैं, ठीक। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि लगभग प्रॉपर्टी सेम होती है सेमीकंडक्टर और मेटलॉइड्स की, ठीक। ये क्या है? यूपीपीसीएस 2018 का क्वेश्चन है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका इजी सा आंसर है कौन सा? सिलिकॉन होगा आंसर। ये एल्यूमिनियम, सिल्वर, लीड, ये सारा कुछ क्या है? सारा कुछ मेटल्स है। ये देखिए पांचवा क्वेश्चन क्या? Dry ice is a solid form of, ये भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कार्बन डाइऑक्साइड। छठा नंबर क्वेश्चन क्या है? Which of the following oxides of nitrogen is also known as laughing gas. देखिए बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, इसका क्या होगा? नाइट्रोजन ऑक्साइड NO2, ठीक। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? इसी को हम लोग बोलते हैं लाफिंग गैस। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है? The non metal which found in sol liquid state, sorry liquid state. तो लिक्विड स्टेट में कौन सा नॉन मेटल फाउंड होता है? याद करिए मैंने बताया था आप लोगों को, ये भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है पहली बात तो, ठीक। और ये मैंने बताया था मेटल, जब मैं नॉन मेटल बता रहा था पहले लेक्चर में, ठीक। देखिए ब्रोमीन होता है, ब्रोमीन ही एक ऐसा नॉन मेटल है जो लिक्विड के फॉर्म में होता है। क्या होता है? लिक्विड के फॉर्म में होता है। वैसे तो मैक्सिमम जितने भी नॉन मेटल होते हैं वो गैस के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, ओके, लेकिन लिक्विड के फॉर्म में कौन सा? ब्रोमीन प्रेजेंट होता है। ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। आठवां नंबर क्वेश्चन क्या है? Which of the following acids is used in car battery. मैंने क्या बताया था जब मैं एसिड बेस एंड साल्ट पढ़ा रहा था, तो सल्फ्यूरिक एसिड क्या होता है इसका आंसर? सल्फ्यूरिक एसिड ये कार बैटरीज में यूज किए जाते हैं। तो हम लोग इस चैप्टर को यहीं पे एंड करते हैं, ठीक है। अब हम आपको नेक्स्ट अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, ठीक, और नेक्स्ट क्लास में जो हमारा चैप्टर होगा वो चैप्टर होगा एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स। कौन सा? एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स। ओके, तो इसमें हम पूरा एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स मतलब पूरा एटम्स को कवर करेंगे, एटॉमिक स्ट्रक्चर तक पूरा पूरा एटम्स को हम लोग इसमें फिनिश करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।